Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के इस वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। 18 अगस्त 2021 के haryana current affair इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। प्यारे बच्चों, अगर आप Star IQ YouTube channel पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं प्यारे बच्चों Unacademy पे, तो आप लोग Unacademy पे मुझे फॉलो कीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए मेरे प्रोफाइल लिंक के माध्यम से। और Unacademy पे आप लोग कोर्सेज परचेज करना चाहते हैं, बैंक का स्पेशली कोर्स लेना चाहते हैं, तो आप लोगों को बहुत ही सस्ता सब्सक्रिप्शन मिल रहा है 5850। और आप लोगों को 10% इंस्टेंट डिस्काउंट चाहिए तो आप लोग मेरा unlock code इस्तेमाल करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Star IQ मेरा unlock code होने वाला है, तो आप लोग इस कोड को भी इस्तेमाल करिएगा ही करिएगा। चलिए प्यारे बच्चों, आज के सेशन को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। और कल आपसे सवाल किया था मैंने, उसका सही जवाब क्या होगा? इनमें से कौन से वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी होंगे हरियाणा के नए पुलिस महानिदेशक? एक्चुअली इन्होंने पदभार जो है वो संभाल ही लिया है। इनका नाम है श्री प्रशांत कुमार अग्रवाल, यानी कि पी के अग्रवाल। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का वो बिल्कुल ठीक है। आज का पहला क्वेश्चन क्या होगा? 18 व 19 अगस्त को हरियाणा में कौन सा दिवस मनाया जाएगा? 18 और 19 अगस्त को हरियाणा के अंदर दिवस मनाया जाएगा कौन सा? अन्नपूर्णा उत्सव मनाया जाएगा, यानी कि ए ऑप्शन इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का वो आंसर रहने वाला है। अन्नपूर्णा उत्सव कुरुक्षेत्र के अंदर मनाया जाएगा 18 और 19 अगस्त को। ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत जो है ना मनाया जाएगा। और इसमें होगा क्या, जिस भी व्यक्ति को इस लिस्ट में जिसका नाम ऐड है उसको जो है ना हर एक पात्र को 5 और 10 किलोग्राम जो है वो गेहूं दिया जाएगा। नवंबर तक जो है ना ये मिल रहे कोटे से अलग होने वाला है। पहले नवंबर तक का ये कोटा था, पिछले साल नवंबर से ही जो है मिल रहा था। एक्चुअली तो ये 2020 के लॉकडाउन से ही इसे स्टार्ट कर दिया गया था। डिपो धारकों को जो है ये निर्देश दिए गए थे, ठीक है। और अब जो है ये 5-5 किलो के या 10-10 किलो के गेहूं के बैग है सीधे ही दिए जाते हैं। और अब तक तकरीबन 5.22 लाख अब जो लाभार्थी है ना उनको लाभ पहुंचाया जा चुका है इस अन्नपूर्णा योजना का। अगला सवाल हमारा होगा कि भारत के सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी की बात करते हो आप लोग, इंडिया सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क की बात करते हैं, तो ये 1450 करोड़ से बढ़ के कितने करोड़ हो गया है? ये तो एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। इसका सही आंसर रहेगा 26,140 करोड़। आप समझ सकते हैं ग्रो अप कितना हुआ होगा। देखिएगा ये साल 2000-2001 में ये आंकड़ा था 1450 करोड़, लेकिन साल 2020-21 का आंकड़ा हो चुका है छब्बीस हजार एक सौ चालीस दशमलव छह चार करोड़, ठीक है। ये आंकड़ा इतना बढ़ चुका है हरियाणा का पिछले 20 सालों के मुकाबले। अब आप पूछेंगे सर ये है क्या STPI यानी कि सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स? ये actually science and technology organisation है। इसकी स्थापना 1991 के अंदर हुई थी।
इंडिया की ministry of electronics and information department के तहत इसका हेडक्वार्टर जो है ना वैसे तो न्यू दिल्ली के अंदर है और ये भारत के अंदर जितनी भी टेक्नोलॉजी है या टेक सॉफ्टवेयर्स है उनके बूस्टिंग में काम किया करती है। तो मतलब हरियाणा को पर्टिकुलर आप देखते हैं तो रजिस्टर्ड यूनिट हरियाणा की पिछले 20 सालों में जो है ना वो छब्बीस हजार एक सौ चालीस दशमलव छह चार करोड़ की हो चुकी है। मतलब टेक्नोलॉजी का बहुत ज्यादा विस्तार हुआ है हरियाणा पर्टिकुलर स्टेट के अंदर। अगला सवाल है कि हाल ही में किस राज्य को पहला रामसर स्थल मिला है? ये क्वेश्चन तो आज के लेक्चर की जान है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रामसर स्थल, ए ऑप्शन इसका सही रहेगा, हरियाणा इसका सही आंसर रहेगा। इससे रिलेटेड ऑलरेडी एचएसएससी ग्राम सचिव के पेपर में क्वेश्चन आ चुका है। जब मैंने आप लोगों को क्वेश्चन पढ़ाया था, ये क्वेश्चन सबसे पहले मैंने पढ़ाया था आप लोगों को जनवरी के महीने के अंदर, ठीक है ना। और अभी रिसेंटली जुलाई महीने में जो पेपर हुए हैं उनमें इससे संबंधित क्वेश्चन आया जा चुका है। अभी भी इन फ्यूचर एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। हरियाणा के अंदर जो है रामसर स्थल मिल चुका है फाइनली। पहले तो घोषणा हुई थी लेकिन अब जो है इस पे फाइनल मोहर लग चुकी है। अगस्त 2021 में पर्यावरण और वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की ओर से अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमि सम्मेलन, रामसर सम्मेलन जिसको कहते हैं, उसमें भारत से चार और आर्द्र भूमि, जिसमें से गुजरात और हरियाणा की दो दो आर्द्र भूमि जोड़ने की घोषणा हुई है। मतलब दो इसमें जुड़ी है गुजरात की और दो जुड़ी है इसमें हरियाणा की। गुजरात की दो कौन सी जुड़ी है? थोल झील वन्य जीव अभ्यारण्य गुजरात में है और एक वादवाना वेटलैंड ये भी गुजरात में है। अपने हरियाणा की सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान गुरुग्राम हरियाणा और भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य झज्जर हरियाणा, इन दोनों को ऐड किया गया है। भारत में रामसर स्थलों की संख्या अब कितनी हो गई है? टोटल 46 हो गई है और टोटल एरिया हो चुका है 1083322 हेक्टेयर। हरियाणा को अपना पहला रामसर स्थल मिला है अब तक, याद रखिए। और गुजरात की कुल साइटों की संख्या तीन हो चुकी है नल सरोवर के साथ, जिसमें 2012 में घोषित किया गया था, पहला नल सरोवर था। अभी रिसेंटली दो स्थल और हो गए हैं, एक थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य और एक वाधवाना वेटलैंड क्षेत्र जो कि गुजरात का ही है। रामसर के बारे में बात करते हैं तो वेटलैंड पर रामसर जो आपका एक क्षेत्र है, एक अंतर सरकारी संधि है ये, ठीक है, जिसे संयुक्त राष्ट्र के द्वारा मान्यता प्राप्त है, संयुक्त राष्ट्र के साथ रजिस्टर्ड भी है ये, ठीक है ना। और इसे international union for conservation of nature के द्वारा जो है ना प्रसारित किया जाता है या प्रशासन इसका किया जाता है। ये 1971 में ईरानी शहर रामसर में अपनाया गया था, 1975 में इसे लागू किया गया था, तभी जो है इसको रामसर समझौता कहा जाता है। आर्द्र भूमि और उनके संसाधनों के संरक्षण और बुद्धिमानी से उपयोग के करने के लिए ही ये जो है एक प्रकार का समझौता है। और हर साल विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है 2 फरवरी को। साल 2021 का थीम था आर्द्र भूमि और जल, ये भी याद रखना। पर्यावरण और वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के बारे में बात करें तो केंद्रीय मंत्री का नाम भूपेंद्र यादव है, जिनका निर्वाचन क्षेत्र राजस्थान है। और राज्य मंत्री इसमें है अश्विनी कुमार चौबे, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है बक्सर बिहार। आप लोगों को सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बताता हूं। ये तीन एकड़ के एरिया को कवर करता है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। और यहाँ पे बहुत सारे लुप्त प्राय जैसे सोशिएबल लेपिंग और लुप्त प्राय इजिप्शियन वल्चर, ठीक है ना, फॉल्कन, ये बहुत सारे बर्ड जो है यहाँ पे शामिल है। जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत पार्क की स्थिति को राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड किया गया था। ऐसे भिंडावास जो कि झज्जर में पड़ता है, यह तकरीबन सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की आर्द्र भूमि झील है। एक हजार एकड़ को कवर करती है और पूरे वर्ष दो सौ पचास से ज्यादा पक्षी प्रजातियां यहाँ पे जो है लगभग रहती है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आप लोगों को यहाँ से याद रखना है। और बहुत सारी लुप्त प्राय प्रजाति जैसे फिश ईगल है, ब्लैक बेली टर्न है, ये कई सारी जो पक्षियों की प्रजाति है यहाँ पे हर साल रहा करती है। तो बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आपको होपफुली ये पढ़ के समझ में भी आया है और के साथ में याद भी रहेगा। सीसीआई ने जोमैटो द्वारा गोफर्स इंडिया और एचओटी में 9.3 परसेंटेज के अधिग्रहण को मंजूरी दी है। जोमैटो का मुख्यालय कहाँ पे है? जोमैटो का मुख्यालय हमारे हरियाणा के अंदर है, हरियाणा के गुरुग्राम के अंदर है, ठीक है, याद रखिएगा। डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। इसमें सीसीआई का फुल फॉर्म है क्या आपका, आ, जो आपका भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है ना आपका, और इन्होंने जोमैटो लिमिटेड को गोफर्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड को जो है एचओटी यानी कि hands on trades private limited में 9.3% की हिस्सेदारी या अधिग्रहण को मंजूरी दी है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। जोमैटो ने ऑनलाइन ग्रोसरी सेगमेंट में अधिक निवेश करने के लिए गोफर्स में जो है एक हिस्सेदारी करने के लिए 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर लगभग 745 करोड़ रुपए का निवेश किया है। जोमैटो लिमिटेड के बारे में बात करें तो इसके संस्थापक और सीईओ का नाम दीपेंद्र गोयल है। इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव हरियाणा में है। जनवरी 2010 में जो है ये स्थापित हुई एक कंपनी है। और गोफर्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड जो है इसके सीईओ और सह संस्थापक का नाम अलबिंदर ढींडसा है। इसका हेडक्वार्टर भी गुरुग्राम में है और इसकी स्थापना भी मई 2015 में की गई थी। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है, बहुत ही ज्यादा डिटेल और बहुत ही ज्यादा प्यारा सवाल था ये। क्योंकि सरकार ने बिजली निगम में कौन सा एक्ट लागू कर दिया गया है, कौन सा एक्ट लागू किया है सरकार के द्वारा? चलो क्योंकि को आप काटिएगा, सरकार के द्वारा कौन सा बिजली निगम में एक्ट लागू किया गया है? इस एक्ट का नाम है राइट टू सर्विस एक्ट 2014। अब ये क्या है सर एक्ट? एक्चुअली इस एक्ट का मतलब ये है कि मान लेते हैं फ्यूज उड़ जाते हैं, कहीं तार टूट जाती है, कहीं पोल टूट जाता है, ऐसी शिकायतों को बिजली अधिकारी या कर्मचारियों को के पास में आप लोगों को चक्कर काटने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सरकार ने क्या कर दिया है, बिजली निगम में राइट टू सर्विस एक्ट 2014 लागू कर दिया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि बिजली की जितनी भी प्रॉब्लम है वो चार घंटे के अंदर सॉल्व हो जाएगी, कहीं चक्कर नहीं काटना है, ठीक है ना। तो कॉल करना होगा बस जस्ट, और बिजली अधिकारियों को या जितने भी कर्मचारी है चार घंटे के अंदर जो है ना वो बिजली की समस्या को दूर कर दिया जाएगा। इसी का ही मतलब है क्या, राइट टू सर्विस एक्ट 2014 को लागू कर दिया गया है। तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है ना। नेचुरल फ्यूज ऑफ कॉल शहर में चार घंटे और ग्रामीण में सोलह घंटे लाइन ब्रेकडाउन शहरी क्षेत्र में 8 घंटे और ग्रामीण क्षेत्र में 16 घंटे, ये कई सारे आपके नियम जो है ना इसके तहत एड ऑन किए गए हैं आपके, ठीक है ना। हरियाणा में कहाँ के बहादुरगढ़ बेटे, बहादुर बहादुर बेटा है आपका ये, जिसको जिसका नाम है विकास खत्री, इनको शौर्य चक्र मिलेगा। बहादुर और बहादुरगढ़ मेरे मुंह से निकला है तो इसका सही आंसर बहादुरगढ़ ही है। ये बहादुरगढ़ के रहने वाले हैं विकास खत्री, इनको शौर्य चक्र मिलेगा। एक्चुअली इन्होंने पीर पंजाल की पहाड़ियों में दो आतंकियों को ढेर करके तीसरे को पकड़ा था जिंदा, और इसी करके जो है 15 अगस्त को 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पे जो है इनका नाम अनाउंस हुआ है, ठीक है। 2020 में ऐसा किया था इन्होंने, दिसंबर 2020 के अंदर, ठीक है ना। विकास की बहन नीदरलैंड में जो है साइंटिस्ट है और उन्हें मैडम क्यूरी अवार्ड भी मिल चुका है, ये भी बात इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, ठीक है। चलिए इस बात को हम लोग आगे चले जाते हैं। इस बात से अगला क्वेश्चन हमारा होगा कि राजधानी दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने फैसला किया है कि आदर्श नगर में स्थित लड़कों के वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय को अब किस ओलंपिक पदक विजेता के नाम पर रखा जाएगा। तो ओलंपिक पदक विजेता जो रवि दहिया है, इनको सम्मान देने के लिए बेसिकली दिल्ली के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के द्वारा जो है आदर्श नगर का जो लड़कों का स्कूल है इसका नाम रवि दहिया बाल विद्यालय के नाम से रखा जाएगा। ये बात आप याद रखना ताकि जो है इनको सम्मान मिले, बच्चों का भी थोड़ा सा यूं कहिएगा थोड़ा रुझान आए गेम की तरफ। रवि दहिया ने भी कहा है 2024 के पेरिस ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत के जरूर लाएंगे। रिसेंटली इन्होंने जो है ना वो सिल्वर मेडल जीता है, इनको हरियाणा सरकार की तरफ से 4 करोड़ रुपए दिए गए हैं। इस बात को भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये नाहरी गांव के रहने वाले हैं हरियाणा के अंदर, इस बात को भी याद रखना। चलिए इसी के साथ में इस लेक्चर को हम लोग जो है समाप्त करते हैं। आपके लिए क्वेश्चन है कि हरियाणा में किस जिले में प्रोजेक्ट परिवर्तन की शुरुआत की गई है, तो बताइए। Panipat, Sonipat, Karnal, Gurugram. Thank you so much. हंसते मुस्कुराते जरूर रहिएगा प्यारे बच्चों। आज दिन में 12 बजे से लेके रात 12 बजे तक लगातार 12 घंटे मेरे करंट अफेयर्स का वीडियो लाइव जरूर देखना आप लोग। haryana current affair पिछले 20 महीने के आपको पढ़ाऊंगा मैं। Thank you so much.